पंत की किस्मत अच्छी थी जो हाथसे के वक्त उनके लिए एक बस ड्राइवर मसीहा बन कर आया और जान बचाली ड्राइवर ने पंत को कार से ना केवल दूर किया बलकि चादर लपेट कर उन्हें ततकाल अस्पताल भिजवाया तो आईए जानते हैं आखिर कौन है यह ड्राइवर जो पंत के लिए फरिस्ता बन कर आया हर्याना रोडवेज में बस ड्राइवर है सुशील कुमार दरसल पंत के लिए मसीहा बन कर जान बचाने वाले इस ड्राइवर का नाम सुनील कुमार है जो की मूल रूप से हर्याना का रहने वाला है सुशील कुमार हर्याना रोडवेज में बस ड्राइवर है वो रोजाना हर्याना से टूरिस्ट की बस लेकर उत्तराखंट के लिए जाते हैं उनकी सैलरी बीस हजार के आसपास है लेकिन अब उन्होंने इंसानियत दिखाते हुए करोणों कमाने वाले क्रिकेटर की जान बचाए बता दे की जिस वक्त पंत की गारी में एक्सीडेंट हुआ उस दौरान हर्याना रोडवेज की बस उनके पीछे चल रही थी जिसे सुशील कुमार चला रहे थे सुशील कुमार ने बताई हादसे से लेकर बचाने तक कि पूरी कहानी सुशील कुमार ने बताया कि जिस दौरान पंथ की कार का एक सीडे हुआ उस समय में हरिद्वार से आ रहा था जैसे ही हम नारसन के पास पहुँचे तो मैंने 200 मीटर पहले देखा दिल्ली की तरफ से आने वाली एक कार 60-70 की स्पीड में दिवाइडर से टकरा गई मुझे लगने लगा था कि अब यह कार हमारी बस से भी टकरा जाएगी और यह टकर हो गई तो हम में सु कोई नहीं बचेगा क्योंकि कार और बस का फासला महस 50 मीटर ही फासला था इसलिए मैंने आनन फानन में बस को ततकाल सर्विस लाइन से हटा कर फर्स लाइन में डाल दी इसके बाद तुरंद ब्रेक लगाया और बस से कोट कर कार की तरफ भागा जलती कार से दूर किया, चादर लपेट कर अस्पताल भेजा सुशील कुमार ने बताया कि जैसे ही मैं एकसीडेंट वाली कार के पास पहुचा तो एक युवक रिशब पंथ सड़क पर पढ़ा था उसकी बौडी से खून बह रहा था पूरी तरह से वहा आदमी खून से लटपत था वही पास में कार से आग की लपते निकल रही थी जैसे तैसे मैंने उसको कार से के पास से हटाया और उससे पूछा कि आप अकेले हो या कार के अंदर और भी कोई है जिसका जबाव देते हुए पंत ने कहा नहीं मैं ही अकेला था फिर पंत ने अपना परिचे दिया कि मैं क्रिकेटर रिशब पंत हूँ लेकिन सुशील ने कहा कि सर मैं क्रिकेट के बारे में ज्यादा नहीं जानता हूँ ना ही आपको पहचान हूँ, लेकिन आपको कुछ नहीं होगा। फिर सुशील कुमार ने अपनी चादर पंत को लपेद्दी और एम्बूलिंस को कॉल कर बुलाया।